Intraday buy sell signal trading software YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। अगर आप Intraday ट्रेडर है या Day ट्रेडर है या सक्सेसफुली Day ट्रेडर बनना चाहते हैं बट कंटिन्यूसली लॉस खा रहे हैं तो इस वीडियो को थोड़ा सा टाइम निकल के देख लीजिए, शायद ये आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है। आज को मैं Crude Oil का ऊपर बेस करके एक वीडियो बना रहा हूँ और इस वीडियो में लास्ट तीन से चार दिन का परफॉर्मेंस आपको दिखाऊंगा, जो हम लोग का SOFTWARE में कितना सारा कॉल बना है, उसमें से कौन सा कॉल अचीव हुआ, कौन सा कॉल अचीव नहीं हुआ और क्यों नहीं हुआ। जैसे हम लोग को सबको पता है मार्केट में काफ़ी सारा कॉल बनता है, कुछ कॉल ही अचीव होता है, मैक्सिमम कॉल अचीव नहीं हो पाता है। तो कॉल आइडेंटिफिकेशन काफ़ी चैलेंजिंग मैटर होता है इस मार्केट के लिए, जो कौन सा कॉल में आपको ट्रेड करना चाहिए और किसको स्किप कर देना है। तो वीडियो शुरू करने का पहले एक बार बता देना चाहता हूँ, अगर आप इस मार्केट में न्यू है, Account Open करना चाहते हैं या हम लोग का थ्रू ज्वाइन होना चाहते हैं, जैसे हम लोग एल एस ब्लू के साथ काम करते हैं, काफ़ी अच्छा ब्रोकर कंपनी है, अगर आप चाहेंगे तो जोड़ सकते हैं। अगर आप हम लोग का थ्रू एल एस ब्लू में Account Open करना चाहते हैं तो वीडियो का नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर जाके देखिए Account Opening का आपको एक लिंक मिलेगा, जस्ट लिंक को ओपन कीजिए, फॉर्म को फिलअप कर दीजिए, <clears throat> आपका पास एल एस ब्लू का तरफ से फ़ोन चला जाएगा। आपका मन में जो भी डाउट या क्वेरीज है पहले कर लीजिए, अगर आप इंटरेस्टेड रहेंगे तो ही ज्वाइन होइए। तो चलिए शुरू करते हैं अभी Crude Oil का जो परफॉर्मेंस है उसका ऊपर। जैसा अभी Crude Oil का चार्ट मेरा सामने खुला हुआ है। अब सबसे पहला जो फंक्शन होता है, जो कौन सा टाइम फ्रेम Crude Oil के लिए बेस्ट है। बेसिकली कमोडिटी मार्केट का टाइमिंग बहुत बड़ा होता है, तो जितना छोटा टाइम फ्रेम में आप काम करेंगे आपको उतना ज़्यादा नॉइज़ दिखेगा। तो हम लोग का हिसाब से 15 मिनट थोड़ा सा स्टैंडर्ड होता है। अगर आप 15 मिनट का चार्ट को फॉलो कर रहे हैं तो काफ़ी बेटर रिस्पॉन्स आपको मिलने वाला है। जैसे चार्ट का ऊपर एकदम बिगिनिंग से देखिए, जो रेड कलर का एरो दिख रहा है ये आपका सिग्नल है। तो कहीं पर भी कॉल बनेगा ऑटोमेटिकली स्क्रीन का ऊपर एक पॉपअप आ जाता है साउंड के साथ। आपको कॉल ढूंढने का ज़रूरत नहीं है, ये स्क्रिप्ट खोल खोल के चेक करने का भी ज़रूरत नहीं है। जैसे नोटिफिकेशन मिलेगा आपको, आप चार्ट को खोलेंगे। जैसे इस कैंडल पे सोचिए Crude Oil में कॉल मिला था, इस कैंडल का क्लोजिंग वैल्यू तक आपको वेट करना है। जैसे इसका क्लोजिंग वैल्यू है फाइव सिक्स ट्वेंटी टू, तो जैसे कैंडल क्लोज हो गया, नेक्स्ट कैंडल आ गया तो कॉल कंफर्म हो जाएगा। कॉल एक बार जाने का आने का बाद और रिपेंट होने का कोई ऑप्शन नहीं है। बहुत सारा इंडिकेटर आप देखे होंगे सिग्नल आता है बाद में गायब हो जाता है मार्केट रिवर्स होने से, बट हम लोग का SOFTWARE में सिग्नल आने के बाद मार्केट रिवर्स होने होने से भी कॉल रिपेंट नहीं होता है। तो ये सबसे प्लस पॉइंट है। तो सिग्नल आ गया, नोटिफिकेशन आया, आपको एक से दो कंडीशन देखना है। जैसे मिडिल में आपको कुछ रेड टाइप का लाइन दिख रहा है, मिडिल में कुछ रेड टाइप का कैंडल दिख रहा है और एकदम नीचे में आपको एक बार टाइप दिखाई दे रहा है, वो भी रेड है। तो ये दो से तीन कंडीशन अगर मैच होता है तो ही आप इस कॉल में ट्रेड करेंगे, अदरवाइज नॉट। जैसा फाइव सिक्स ट्वेंटी टू से लेकर अगर आप देखा जाए मार्केट में यहाँ पर फाइव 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 फिफ्टी फोर, मतलब लगभग आपको आराम से तीस से चालीस पॉइंट का मूवमेंट एक कॉल में निकल सकता है।
उसका बाद देखिए बाय का कॉल बना, ब्लू कलर का एरो बना है। बाय का कॉल में मिडिल का कैंडल का जो कलर है वायलेट हो जाएगा, मिडिल का जो लाइन है उसको ग्रीन होना चाहिए, तो थोड़ा सा वेट करना है, जैसे यहाँ पर ग्रीन हुआ है और नीचे का लाइन इंडिकेटर भी ऑलरेडी ग्रीन हो चुका है, तो यहाँ से भी आप ट्रेड पकड़ सकते हैं। तो ये भी आपको एक अच्छा मूवमेंट दे रहा है। जैसे आपका सामने देखिए यहाँ पर एक सेलिंग का कॉल दिख रहा है, ये जो रेड कलर का एरो है ये सेल का कॉल बन चुका है, बट इसमें मुझे दिख रहा है मिडिल का जो लाइन है टोटली ग्रीन है, नीचे का इंडिकेटर भी ग्रीन है, तो ये आपके लिए हो गया फॉल्स कॉल। तो सिग्नल तो बन गया है बट कंडीशन मैच नहीं किया, तो इस कॉल में हम लोग को ट्रेड नहीं करना है। बट देखिए कॉल रिवर्स हो गया बट सिग्नल यहाँ से गायब नहीं हुआ, तो ये इसका सबसे प्लस पॉइंट है। हम लोग का सिग्नल एक बार आ जाने के बाद वो रिपेंट नहीं होता है। तो अल्टीमेट फिर से बाय का कॉल बना और ये आपको एक अच्छा प्रॉफिट देके गया। फाइनली अगर अब मैं देखूंगा यहाँ पर पाँच तारीख को देखिए सेलिंग का कॉल बना है, सारा कंडीशन मैच था, यहाँ पर एक अच्छा रिजल्ट देके गया और फाइनली और एक बाय का कॉल दिया था जहाँ पर आपको अच्छा प्रॉफिट मिला। तो पंद्रह मिनट में हम लोग देखते हैं हार्डली दिन में दो या तीन कॉल मिलता है, बट आराम से आप तीस से चालीस पॉइंट का एक प्रॉफिट यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद अगर मैं आगे बढ़ूंगा तो ये देखिए छः तारीख का चार्ट है। छः तारीख को मॉर्निंग को थोड़ा सा डाउन ट्रेंड था, बट ये खास प्रॉफिट नहीं दे पाया, मार्केट रिवर्स कर दिया, बाय का कॉल बन गया, बट अप्रूव कर रहा है यहाँ से जहाँ से आपका ट्रेंड चेंज हो रहा है। तो छः तारीख का कॉल यहाँ से लेके यहाँ तक आपको लंबा प्रॉफिट मिला। यहाँ पर मिडिल में एक सेल का कॉल बना था, ये परफेक्ट नहीं था, ये कॉल बना था एकदम अंत में ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बजे का आसपास, तो इस टाइप का कॉल को आपको फोकस नहीं करना है। उसके बाद देखिए दोबारा बाय का कॉल बना था, जिस टाइम मिडिल का लाइन ग्रीन तो था बट थोड़ी देर बाद ये ऑटोमेटिकली रेड में चेंज हो गया, तो आपको यहाँ पर तुरंत स्क्वायर अप कर लेना है। बहुत टाइम हम लोग के साथ ऐसा होता है जो हम लोग प्रॉफिट का चक्कर में वेट कर जाते हैं और अल्टीमेट हम लोग लंबा लॉस खा जाते हैं। तो अगर मार्केट का अगेंस्ट आप जा रहे हैं या मार्केट आपका अगेंस्ट जा रहा है तो आपको वहाँ पर वेट नहीं करना चाहिए। जो भी मिनिमम लॉस हो रहा है आप लॉस लेके निकल जाइए, कोई ना कोई कोई कॉल आएगा जो आपको अपना वो लॉस को रिकवर कर देगा। जैसे ये जो सेल का कॉल दिखाई दे रहा है आपको, इस बाय का कॉल का जो लॉस था वो आपको रिकवर कर दिया है। तो दिन में तीन से चार कॉल आप इजीली एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Scalping हिसाब से ये काम कराता है। सिग्नल का साथ दो तीन कंडीशन मैच करना है, अगर मैच होता है तो ट्रेड करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। काफ़ी सिंपल चीज़ है। ट्रेडिंग का मतलब ही होता है अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी को फाइंड आउट करना है। अगर अपॉर्चुनिटी है तो ट्रेड करेंगे, अगर अपॉर्चुनिटी आपको नहीं मिल रहा है तो ट्रेड करने का ज़रूरत नहीं है। तो चलिए वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बोलिए, अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ताकि इस तरीके का वीडियो आपको कंटिन्यूसली मिलता रहे। और इस मार्केट रिलेटेड अगर आपको मेरा और भी बहुत सारा वीडियोस देखना है या मुझसे कॉन्टैक्ट करना है या इस रिगार्डिंग और भी काफ़ी सारा वीडियोस देखना है तो वीडियो का नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा चैनल का लिंक मिल जाएगा। काफ़ी सारा वीडियोस है, टाइम निकाल के दो चार वीडियोस और देख लीजिए, एक आइडिया हो जाएगा। फिर भी मन में कुछ डाउट रहा तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, thank you so much, good bye.